हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ बहुत ही अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। आज कुछ अच्छा और कुछ नया टिप्स लेके आई हूँ। तो जो भी खाली बोतल है उसको आप गलती से भी मत फेंकिएगा। जो भी हमारा कबाड़ है वो भी आपको फेंकने की ज़रूरत नहीं है। तो आज कबाड़ से जुगाड़ आज हम बताएँगे आप कुछ किचन के टिप्स। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, देर नहीं करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको इस तरीके का जो भी बोतल है आपको ले लेना है। तो कई सारे बोतल ऐसे होते हैं कि जिन जो हम फेंक देते हैं या कबाड़ी वालों को दे देते हैं क्योंकि वो हमारे काम में नहीं रहता है। लेकिन आज हम उसी बोतल से कुछ अपने लिए बना सकते हैं, कुछ कर सकते हैं, ऑर्गेनाइज कुछ कर सकते हैं अपने किचन के लिए, जो कि बहुत ही यूजफुल है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इस तरीके का कोई भी बोतल हो तो उसको आपको लेना है और उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे चाकू लेना है। अगर आपके पास कैंची है, अगर आप कैंची से काट पाते हैं तो आप कैंची से भी काट सकते हैं। मैं यहाँ पे चाकू ले रही हूँ और चाकू को मैंने अच्छी तरह से गर्म किया है क्योंकि बिना गर्म किए ये कटेगा नहीं। तो इस तरीके से मैंने चाकू को गर्म कर लिया है। अब मैं इस तरीके से काट रही हूँ। तो इस तरीके से काटूंगी। चाकू को अगर हम गर्म करके काटेंगे तो हाथ में हमारे चोट नहीं लगेगा और बहुत ईजी तरीके से कट जाता है। तो इसलिए हम, मैं जब भी बोतल को काटती हूँ तो मैं चाकू का इस्तेमाल ज़रूर से करती हूँ। इस तरीके से आपको चाकू से काटना है। देखिए तो अभी इस तरीके से चाकू से हमें अच्छी तरीके से काट लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कट गया है और बोतल से बहुत ही अच्छा हम अपने घर के लिए कुछ बना सकते हैं। ये थोड़ा सा जो बोतल है ये थोड़ा सा पिचका हुआ था, पर इससे कोई मतलब नहीं है, हम इसको काट लिए हैं। और ये साफ़ सुथरा बोतल है जो कि हमारे घर में यूज हुआ था, उस तरीके का बोतल है। और अगर आपके घर में ही ये सारे प्लास्टिक के बोतल आते हैं और आप फेंक देते हैं तो इस तरीके से मत कीजिएगा, आप ज़रूर इससे कोई काम कर सकते हैं। तो अभी इधर का भी ये जो साइड है उधर का मैंने काट लिया था, अभी इधर का भी हम इस तरीके से काटते हैं जैसे मैंने वो वाला काटा था। तो बीच वाला जो पार्ट है उसको निकालना है, बाकी साइड साइड से सारा पार्ट जो है इसका काट के निकाल देना है। अभी इस तरीके से इसको भी काट लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी इस तरीके से काटना है, आपको चाकू से ही काटना है, कैंची से भी कट सकता है ये। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने काट दिया है। तो अभी इस तरीके से ये देख सकते हैं कट गया है। तो अभी अगर आप चाहें तो कैंची से इसको सेट भी कर सकते हैं। और इधर मैंने इधर इस साइड इस, इसको काटा है इस साइड में, तो देख सकते हैं यहाँ पे। और अब बस आपको लेना है यहाँ पे फेविक्विक। तो फेविक्विक पाँच रुपये का आता है, ज़्यादा महंगा भी नहीं है। तो आपको इस तरीके से एक फेविक्विक ले लेना है और इसको फाड़ लेना है आपको, और उसके बाद इसको काट कट कर लेना है। और अभी इसका एक बहुत ही और फेविक्विक को आपको इस तरीके से किनारे किनारे पे इस तरीके से इस चिपकाना है यहाँ पे। तो इस तरीके से आपको देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ही बारीकी से मतलब हल्का हल्का सा आपको यहाँ पे लगा लेना है। तो इस तरीके से पूरा आपको इस लगाना है और इस साइड भी आपको लगा लेना, पूरा मतलब चारों साइड आपको घुमा के लगाना है। और आपको इस तरीके से इसको इसके ऊपर आपको चिपका देना है। तो आपको इस तरीके से इसके ऊपर पूरा सेट करके अच्छे से चिपका लेना है। तो इधर मैं इसको कर दी हूँ अभी। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके का जो बीच वाला जो इसका पार्ट है वो उसको भी हम कई बार फेंक देते हैं, लेकिन इसको फेंकना नहीं है। अभी आपको कटर से इसको अच्छे से काट लेना है।
तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं यहाँ पे पूरा सीधा सीधा काटूँगी। तो इस तरीके से आपको काट, कट कर लेना है और कटर थोड़ा छोटा है तो मैं दोनों साइड से काटूँगी तो बहुत अच्छे से कटेगा। तो यहाँ पे इस साइड से भी मैं इसको कट कर लेती हूँ। तो कटर को भी इस तरीके से कट कर लेना है, सॉरी बोतल को। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं अभी आपको इधर से भी कट कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से भी काट लिया है और अभी इधर से भी आपको इस तरीके से तो थोड़ा तिरछा करके काटना है आपको। तो यहाँ पे भी इस तरीके से आपको काट लेना है और दूसरी साइड से भी आपको इस तरीके से कट कर लेना। अभी ये जो किनारे का है मैं इसको पहले काट के निकाल लेती हूँ और उसके बाद देखिए मैंने जैसे तिरछा करके काटा है इस साइड से भी आपको इस तरीके से कट कर लेना है तिरछा साइड से। तो यहाँ पे इस तरीके से देखिए काट लेना है। अभी ये इस तरीके से हो गया है। तो चलिए अभी हम इसका कैसे यूज करते हैं। तो यहाँ पे आपको दाल ले लेना है। दाल जैसे आपको जो भी आपको रखना है इस बोतल में, मतलब दाल रखना है, चावल रखना है, चीनी रखना है, कुछ भी रखना है आपको। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से आपको बीच में इसको लगा लेना है पतला करके। ये देखिए इस तरीके से अभी लग गया है। अब इसको हम क्या करेंगे, इसी के ऊपर हम दाल डाल देंगे। तो जिस तरीके से आप इस तरीके से एक हाथ से पकड़े रहिए और दूसरे हाथ से आप इसमें दाल को डालते जाइए। तो इस तरीके से अभी दाल आप इसमें डाल सकते हो और आपको ये थोड़ा सा दिखाई नहीं दे रहा मेरे हाथ की हाथ से, तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने दाल डाल दिया है। तो जितना मैंने कप में लिया था सारा दाल इसमें चला गया है। तो ये देख सकते हैं इस तरीके से आप इसमें पूरा दाल भर के इस बोतल में रख सकते हो। तो ये है बोतल का कमाल और इसको आप कहीं पर भी आराम से रख सकते हो। इस तरीके से आप किचन की जो भी छोटी मोटी सामानें होती हैं, दाल हो सकता है, चावल हो सकता है, राई हो सकती है, तो कोई भी सामान आप इसमें ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं और अपने किचन में रख सकते हैं। तो है ना कमाल का टिप्स। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको कैसा लगा ये हमारा छोटा सा टिप्स। इस तरीके से आप कोई भी सामान, ये देखिए आपको इस तरीके से इसमें डालना है और इस तरीके से आपको डालना है। तो यहाँ पे ये देखिए जो भी दालें हैं आपके बोतल में अच्छे से चली जाएँगी। तो इस तरीके से आपको दाल को डालना है। तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पे रख डाल दिया है। अभी पूरा बोतल भी आप इस तरीके से भर सकते हैं। तो उस जो बीच वाला पार्ट था उससे ये, और यहाँ पे ये जो पानी का बोतल होता है बच्चे स्कूल में लेके जाते हैं और ये क्या होता है कभी-कभी किनारे से पानी टपकने लगता है या फिर हल्का-फुल्का फूट जाता है, ढक्कन की किनारे से पानी गिरने लगता है, तो फिर बच्चे क्या करते हैं नहीं ले जाते हैं। और क्योंकि ये जायज़ भी है, हम बच्चों को नहीं दे सकते। फिर उसके बाद अगर इस तरीके का आपके पास भी बोतल है तो आप इस तरीके से उसमें कोई भी सामान भर सकते हैं। जैसा कि मैंने यहाँ पे चावल रखा है और अच्छे से ढक्कन को खोल के आप इसमें चावल आराम से भर सकते हो। इसका मुंह जो होता है वो चौड़ा होता है। उसके बाद यहाँ पे आप आराम से देख सकते हैं चावल निकाल सकते हैं। इसका ये जो मतलब कि यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से आप यहाँ चावल को निकाल सकते हैं। जितना भी आपको यूज करना है आप उस हिसाब से यहाँ पे निकाल सकते हो। और उसके बाद अगर आपका मतलब हो गया तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से इसमें भर भी सकते हैं। तो बहुत आराम से आप अपने हाथों से ही इसमें चावल को भर सकते हैं। चावल हो या दाल हो या फिर अगर आप कोई और भी चीज़ इसमें रखना चाहते हैं तो बहुत अच्छे से रख सकते हैं। इसमें बहुत ही अच्छे से ये देख सकते हैं, इसमें एडजस्ट हो जाएगा। थोड़ी बहुत जो चीज़ें होती हैं जैसे कि चीनी हो गया या दाल हो गया, ये सब चीज़ें थोड़ी सी कम होती है। आप आराम से इसमें थोड़ा सा सामान जैसे कि आधा लीटर या एक लीटर, आधा लीटर का है ये, तो इसमें आप आराम से रख सकते हैं। तो देख सकते हैं इस तरीके से कोई भी चावल आप इसमें डाल सकते हैं या दाल डाल सकते हैं। I hope कि हमारी ये टिप्स भी आपको पसंद आया होगा। और जो बीच वाला जो उसका पार्ट हमने बोतल का जो काटा था वो वाला आपको मैंने एक तरीका तो आपको बताया बीच से काट के, दूसरा तरीका यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसको भी आपको फेंकना नहीं है, इसको भी आपको पूरे बोतल को यूज करना है। क्या करते हैं कई लोग करते हैं कि बीच का जो पार्ट होता है उसको फेंक देते हैं, लेकिन आज मैं बताऊँगी आपको कि जो बीच का होता है आपको उसको भी नहीं फेंकना है, आप उसको भी किसी काम में ले सकते हैं। इस तरीके से आपको कटर के मदद से काट लेना है, इधर से थोड़ा तिरछा करके आपको काटना है। तो इस तरीके से देख सकते हैं अब ये कट गया है। अब हम इसको क्या करेंगे, इसको ये हमारा एक अच्छी तरह से एक ऑर्गेनाइज बन के तैयार हो गया है। अभी हम इस ये देख सकते हैं इसमें हम निकाल लेते हैं चावल, और चावल निकाल लेते हैं क्योंकि जब भी हम खाना बनाते हैं तो हमें ये अंदाज़ा नहीं मिलता हम कितना बनाएं, कम बनाएं या फिर ज़्यादा बनाएं, या तो फिर हम किसी भी कंटेनर में चावल भर के रखते हैं जब ज़्यादा, तो उसमें हम हाथ से नहीं निकाल सकते हैं। तो आप क्या करेंगे, आप इस तरीके से चावल को निकाल सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे इस तरीके से चावल निकाल सकते हैं या फिर किसी भी आप कंटेनर में इसको डाल सकते हैं, जहाँ से आसानी से आप इस तरीके से कोई भी सामान निकाल के अपने हिसाब से ले सकते हैं। I hope कि ये टिप्स भी आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। चैनल पे पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए दूसरे।